स्वागत, अभिनंदन। सर्वोदय अकेडमी के इस मंच पर मैं आप सभी का स्वागत करता हूं। अब डिस्कस करने का जो पॉइंट है वो है इवनिंग शिफ्ट का पेपर। तो चलो स्टार्ट करते हैं। <clears throat> कौन सा वायरस फल चमगादड़ द्वारा फैलता है? तो इसको आंसर को याद ही करना पड़ेगा, इसका कोई ट्रिक नहीं है या इसका कोई शॉर्टकट नहीं है, ये तो याद ही करना पड़ेगा आपको। निपाह वायरस, फल चमगादड़ के द्वारा फैलने वाला वायरस कौन सा है? निपाह वायरस, याद करना पड़ेगा। और एचआईवी के बारे में ध्यान रख लो, एड्स इस टाइम जो रिसेंट जो सबसे ज़्यादा स्प्रेडेड डिजीज और बहुत खतरनाक डिजीज है HIV virus, AIDS, acquired immunodeficiency syndrome, human इसमें जो अभी स्प्रेड होने वाला, अभी जो सबसे ज़्यादा फैल रही है वो डिजीज है एचआईवी एड्स। तो इसका आंसर तो निपा वायरस, याद कर लेना। आगे बढ़ते हैं। फिर पूछा ट्रीज, ऐसा इकोसिस्टम जिसमें ट्रीज बहुत ज़्यादा, वृक्ष बहुत ज़्यादा। तो ध्यान रखना ट्री इकोसिस्टम में जब भी बात होगी इसका मतलब ओनली एक पेड़ की बात होगी। ट्री इकोसिस्टम में सिर्फ एक पेड़ के रेस्पेक्ट में बात होगी। अब एक पेड़ को खाने वाले छोटे पक्षी, स्मॉल बर्ड्स, और उनको खाने वाले बहुत बड़े पक्षी, और उनका नंबर भी बहुत ज़्यादा होगा। तो नंबर का पिरामिड तो उल्टा होगा, क्योंकि कम नंबर फिर ज़्यादा फिर ज़्यादा। जबकि बायोमास का पिरामिड बात करेंगे तो ट्री का बायोमास ज़्यादा ही होगा, एक वृक्ष का बायोमास ज़्यादा ही होगा कंपेयर टू बर्ड्स। तो बायोमास का पिरामिड पूछे तो अपराइट, ट्री का नंबर का पूछे तो इन्वर्टेड, और एनर्जी का पिरामिड कभी भी पूछे, किसी के लिए भी पूछे, हमेशा अपराइट, क्योंकि एनर्जी हमेशा इस फर्स्ट ट्रॉपिक लेवल से सेकंड ट्रॉपिक लेवल में कमी होगी। और एनर्जी फ्लो किस रूल से करती है? लिंडमान का टेन परसेंटेज रूल, दस परसेंटेज रूल से। तो इसका आंसर तो क्या हो गया? उल्टा। बस ट्री इकोसिस्टम में ध्यान रखना, ट्री का मतलब एक पेड़ के रेस्पेक्ट में बात करेंगे, बहुत सारे पेड़ नहीं लेते, नंबर कम फिर कम फिर कम, एक ट्री नंबर कम फिर ज्यादा हो जाएंगे फिर ज्यादा हो जाएंगे। जबकि बायोमास तो ज्यादा ही होगा, पक्षी के केस में बायोमास पेड़ का ज्यादा ही होगा, तो वहां अपराइट पिरामिड होगा। और एनर्जी का पिरामिड किसी के लिए पूछे हमेशा अपराइट। एनर्जी फ्लो किस रूल से करती है? लिंडमान टेन परसेंटेज रूल। ठीक है, अच्छा क्वेश्चन है। बाकी इसी में एनर्जी का पिरामिड पूछ ले, बायोमास का पिरामिड पूछ ले, मेनली यही पिरामिड डिस्कस किए जाते हैं। पिरामिड की शेप कैसी होगी? इन्वर्टेड, इसका मतलब इसका नंबर कम, फिर छोटे पक्षी का नंबर, फिर बड़े पक्षी का नंबर, ऐसे इन्वर्टेड पिरामिड हो जाएगा, उल्टा पिरामिड हो जाएगा। सीधा पिरामिड का मतलब क्या?
फर्स्ट पिरामिड के नंबर ज्यादा, फिर कम, फिर कम, ऐसे शेप बनती अपराइट पिरामिड्स। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन क्या है? नॉट ए कंडेंसेशन पॉलीमर, संघनन बहुलक नहीं है। बहुलक समझते हो ना, पॉलीमर बहुत सारे मोनोमर सब मिलके बनते हैं। दो टाइप के पॉलीमर होते हैं, एक एडिशन पॉलीमर जो जुड़ने से बनेंगे, एक कंडेंसेशन का मतलब कुछ ना कुछ मॉलिक्यूल्स, यहाँ पर भी दो चीजें मिलके बनेंगी और पॉलीमर का बायोमास हमेशा ही ज्यादा होगा, दो मोनोमर रिएक्ट करेंगे, पर यहाँ कंडेंसेशन का मतलब कुछ ना कुछ चीजें लॉस हो जाएंगी, जैसे पानी निकल गया रिएक्शन में से, एच सी एल निकल गया। और मेनली कंडेंसेशन जो रिएक्शंस है वो कौन से करते हैं, जिनके ऊपर बहुत बड़े-बड़े फंक्शनल ग्रुप्स होंगे, जैसे कार्बोक्सिलिक फंक्शनल ग्रुप्स मिल गए, बहुत सारे कार्बन एटम्स होंगे, OH फंक्शनल ग्रुप मिल गए, ऐसे फंक्शनल ग्रुप मिले। जबकि एडिशन पॉलीमर को पहचानने का तरीका है डबल बॉन्ड और ट्रिपल बॉन्ड। तो यहाँ एडिशन पॉलीमर का एग्जाम्पल एक ही है, ये एक बहुलक की एग्जाम्पल है। ये किसका पॉलीमर है? नियोप्रीन, क्लोरोप्रीन, रबर के एग्जाम्पल्स हैं ये। ये तीनों ही एग्जाम्पल किसके हैं? कंडेंसेशन पॉलीमर के। जब ये बनते हैं तो इनके मोनोमर्स जो एकलक हैं उनमें वाटर का लॉस देखने को मिलेगा, एच सी एल का लॉस देखने को मिलेगा। इनमें जो फंक्शनल ग्रुप होंगे वो कौन से होंगे? कार्बोक्सिलिक ग्रुप होगा, ओ एच ग्रुप होंगे। तो ऐसे आइडेंटिफाई करना, अपने को पहचानना है कि एडिशन पॉलीमर वो होंगे जिनमें मल्टीपल बॉन्ड्स देखने को मिलेंगे, डबल बॉन्ड हो गया, ट्रिपल बॉन्ड हो गया। और कंडेंसेशन के लिए कार्बोक्सिलिक ग्रुप, ओ एच ग्रुप। <clears throat> डेक्रोन को ध्यान रखना, एक, एक अदर नेम भी बोलते हैं, टेरिलीन। ठीक है, आसान क्वेश्चन था, डायरेक्टली याद होता है ये चीजें, तो डायरेक्टली याद होती हैं सबको कि कंडेंसेशन क्या है, एडिशन पॉलीमर क्या है। बहुलक वाले चैप्टर भी इंपॉर्टेंट होता है, डायरेक्टली याद करने की चीजें हैं वहां तो। अगला क्वेश्चन, सोप्स साबुन में क्या ऐड किया जाएगी रोगाणु रोधक गुणों को प्रदान करने के लिए, मतलब उनमें एंटीसेप्टिक प्रॉपर्टीज होनी चाहिए, तो एंटीसेप्टिक प्रॉपर्टी के लिए उनमें बिथोनल ऐड किया जाता है, बिथोनल। ये रोजिन क्या है? एक गम टाइप है, ये भी सोप्स में ऐड किया जाता है, पर एंटीसेप्टिक प्रॉपर्टी के लिए क्या है? बिथोनल। ध्यान रखना ये दोनों थर्ड और fourth option, sodium lauryl sulphate और सोडियम डोडेसाइल बेंजीन सल्फेट, ये दोनों क्या है? बेंजीन है, कृत्रिम वो ये क्या है? सिंथेटिक डिटर्जेंट्स है, सिंथेटिक डिटर्जेंट। अभी तो अपने से क्या क्वेश्चन पूछा गया कि सोप्स में एंटीसेप्टिक प्रॉपर्टी कौन ऐड करता है? बिथोनल। रोजिन भी क्या है? एक गम जो सोप्स में ऐड किया जाता है, सोप्स को हार्ड बनाने में यूज किया जाता है रोजिन, है ना। और थर्ड और फोर्थ ऑप्शन क्या है? Sodium lauryl sulphate, sodium dodecyl benzene sulphane, benzene sulphonate, ये क्या है? These are the synthetic detergents. आगे पूछे कि डिटर्जेंट कौन कौन से हैं। रोजिन क्या है? एक गम लाइक सब्सटेंस है।
ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। सोप्स में एंटीसेप्टिक प्रॉपर्टी, ध्यान रखना एल्डिहाइड है, कंफ्यूज मत हो जाना, ये एल्डिहाइड है, ए एल ओ अल्कोहल नहीं है, ये कंफ्यूजन कर सकता है। यहाँ बिथोनल दिया, अगले ऑप्शन में बिथोनल ओ, ओ एल दे देता अल्कोहल, यहाँ इसने कंफ्यूजन किया नहीं है, बिथोनल की जगह ओ एल दे देता, एल्डिहाइड होना चाहिए वो। अगला क्वेश्चन करते हैं ना, कोइनेज मेटल्स की मुद्रा धातु की सबसे स्थायी, अब ये सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट ये हो गया क्योंकि ये कंफ्यूजन करेगा अगर आपको पता नहीं। पहले तो देखो इन्होंने सबसे बढ़िया काम क्या किया है कि सारे की सारी मुद्रा धातु ही दी है। मुद्रा धातु होती कौन सी है? Copper A G A U, copper A G A U को बोलते हैं मुद्रा धातु। तो तीनों में ऑप्शन में तो चारों में दिए वही है, पर ध्यान रखने की बात कि इसमें सारे के सारे प्लस वन में होंगे। अब इसमें ऑप्शन में थोड़ा सा कंफ्यूजन, इसको प्लस वन कर लेना, थर्ड ऑप्शन आंसर है, सारे के सारे प्लस वन में होंगे। और मुद्रा धातु कॉइनेज मेटल्स का सिग्निफिकेंस क्या है? इनकी कंडक्टिविटी, इनकी बहुत ज्यादा चालकता होती है, electrical conductivity as well as thermal, temperature के रेस्पेक्ट में भी और करंट के रेस्पेक्ट में बहुत ज्यादा चालक होते हैं, प्लस वन चार्जेस रहेंगे सारे में। तो इंपॉर्टेंट, सबसे आसान काम क्या, तीनों चारों ऑप्शन में दिया मुद्रा धातु ही, पर स्टेट, अब वैसे तो <clears throat> कॉपर की प्ल-, प्ल-, प्लस टू स्टेट स्टेबल है, ए जी ए यू की प्लस थ्री, ए यू की प्लस थ्री स्टेबल होती है, पर कॉइनेज मेटल मुद्रा धातु के केस में तीनों में ही प्लस वन ज्यादा स्टेबल होगी। आगे बढ़ते हैं, different type of chemical reactions दे रखी हैं। देखो ये क्वेश्चन थोड़ा सा बड़ा लेंथी क्वेश्चन हुआ, पर इजी क्वेश्चन है, ऐसा क्वेश्चन अपन ने करा था। ये क्वेश्चन इससे बी ऑप्शन से आइडेंटिफाई हो जाएगा, सोडियम क्लोराइड सिल्वर नाइट्रेट। देखो यहाँ सोडियम क्लोराइड है, एन ए सी एल है, तो यहाँ क्या हो गया सोडियम नाइट्रेट, यहाँ सिल्वर नाइट्रेट है तो यहाँ क्या हो गया ए जी सी एल। इसका मतलब कौन सी रिएक्शन होगी, विस्थापन रिएक्शन, डिस्प्लेसमेंट हुआ। सोडियम का डिस्प्लेसमेंट नाइट्रेट से हो गया, सिल्वर का डिस्प्लेसमेंट क्लोराइड से हो गया, तो कौन सी रिएक्शन, विस्थापन। बी का थर्ड ऑप्शन आइडेंटिफाई है विस्थापन, तो बी का थर्ड ऑप्शन एक ही ऑप्शन में, तो आंसर यहां से आ जाएगा। अब आयरन स्टीम वाली रिएक्शन अपन जानते हैं, आयरन में पानी डाल दो, स्टीम का मतलब water at high temperature at 100 degree Celsius, जहां वेपर्स बने उसे बोलते हैं स्टीम। तो आयरन प्लस पानी क्या बनेगा, आयरन का ऑक्साइड और क्या हाइड्रोजन गैस रिलीज हो जाएगी। तो ये किसका उदाहरण हो जाएगा, डिकम्पोजिशन, डबल डिकम्पोजिशन। तो ये इस सेकंड ऑप्शन से आप पहचान सकते हो, डिस्प्लेसमेंट, डबल डिस्प्लेसमेंट अपन ने रिएक्शन डिस्कस की थी। आगे चलते हैं, डीएनए को स्थानांतरण करने के लिए किसमें, टिश्यू में, उत्तकों में देखो ये है पार्टिकल गन, इसी को बोलते हैं जीन गन, इसी को क्या बोलते हैं? जीन गन, या बायोलिस्टिक मेथड भी बोलते हैं इनको, biolistic method, gene gun method या बायोलिस्टिक मेथड्स भी बोलते हैं, या शॉर्ट गन मेथड बोलते हैं इनको। बहुत हाई स्पीड से पार्टिकल को रन कराया जाता है कि वो एंटर कर जाए टिश्यू, टिश्यू के अंदर डीएनए की एंट्री करवाई जाती है। Short gun method, gene gun methods, biolistic methods, बहुत हाई स्पीड से पार्टिकल्स को फ्लो करवाया जाता है। ठीक है, अगला क्वेश्चन, हीमोग्लोबिन, हीमोग्लोबिन आयरन, सीधा सा अपने को ही पता है हीमोग्लोबिन में आयरन मिलता है, और आयरन भी कौन से स्टेज में? प्लस टू में। आयरन भी कौन से स्टेज में? प्लस टू में, कोई दिक्कत ही नहीं था। हीमोग्लोबिन का तो बहुत डिस्कशन करते हैं, adult haemoglobin, children haemoglobin, haemoglobin iron carrier है ऑक्सीजन का, इसके बिना तो <clears throat> हीमोग्लोबिन का कलर, हीमोग्लोबिन ही तो डिसाइड करता है आरबीसी का रेड कलर। तो आरबीसी का रेड कलर आया किसके कारण? हीमोग्लोबिन। और हीमोग्लोबिन में ऐसा क्या है? आयरन। कोई दिक्कत ही नहीं है। ज्यादा इंपॉर्टेंट था कि ये कंफ्यूजन करता, आयरन एक ऑप्शन में आयरन प्लस टू देता, एक में आयरन प्लस थ्री देता, पर इसमें सिर्फ आयरन दिया, तो ध्यान रखना पर किस स्टेज में होता है? प्लस टू में। आगे क्वेश्चन, डिजिटल सर्किट, फिजिक्स का क्वेश्चन है, इसका सीधा सीधा आंसर याद कर लेना। लॉजिक गेट्स, लॉजिक गेट्स मैंने पढ़ाए हैं एक क्वेश्चन का, ये क्वेश्चन में आए थे क्वेश्चंस जहाँ लॉजिक सिंबल्स पूछे थे, ऑपरेटर्स पूछे थे, एंड गेट और गेट जो होते हैं ना, AND gate, OR gate, NAND, NOR, तो वहाँ से क्वेश्चन पूछा है। सीधा सीधा लॉजिक गेट्स होता है। आजकल मॉडर्न जो फिजिक्स है उसमें का पार्ट है ये, इलेक्ट्रॉनिक्स चैप्टर में पढ़ते हैं, कभी डिस्कशन करेंगे पूरे गेट्स के बारे में। अगला क्वेश्चन, राजस्थान में सबसे ज्यादा कोयला। अब ये मैंने क्वेश्चन इसलिए उठा लिया क्योंकि अपन ने डिस्कस किए हैं कहीं ना कहीं। तो ये लिग्नाइट, सबसे अच्छा कोयला, सबसे खराब कोयला, ये बीच का, और लिग्नाइट भी एक कोयला है, पर सबसे ज्यादा कौन सा मिलता है? लिग्नाइट राजस्थान में। अपने लिए तो ज्यादा इंपॉर्टेंट ये है कि सबसे अच्छा कौन सा? एंथ्रासाइट, सबसे खराब पीट, बीच का बिटुमिनस, और मिलने वाला सबसे ज्यादा राजस्थान में लिग्नाइट। अब ये सब जानते हैं कि सरसों के कौन से पार्ट से ऑयल मिलता है, तो सरसों के सीड से, बीज से मिलता है। अपन घर पे मार दो कभी सरसों, लगभग सब खेतों में इस टाइम सरसों हो ही रही है, सरसों के सीड्स पे मारो एक बार तो ऑयल निकलेगा, तो ऑयल सेक्रेशन होता है। तो ये तो आंसर आसान है, तो पता चल गया होगा सबको। मिरर के लिए तो देखो फोकल लेंथ होता है radius of curvature by two. Spherical mirrors के लिए रेडियस ऑफ कर्वेचर और फोकल दूरी की रिलेशन यही होता है, और focal length equal to radius of curvature by two, आधा होता है focal length radius of curvature का, तो रेडियस ऑफ कर्वेचर दो गुना हो जाएगी। थर्ड आंसर, कोई दिक्कत ही नहीं है, तो सीधे सीधे क्वेश्चन है। और थोड़ी बहुत भी फिजिक्स पढ़ी होगी ना, थोड़ी बहुत भी, तो ये चीज़ें डिस्कशन है।
क्रिक साइंटिस्ट, इन्होंने क्या किया? जेनेटिक इंफॉर्मेशन, किस तरह से जेनेटिक इंफॉर्मेशन फ्लो होती है, ध्यान रखना जेनेटिक इंफॉर्मेशन के फ्लो को क्या कहते हैं? सेंट्रल डॉगमा। बहुत ही इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है ये जो क्रिक ने दिया था, सेंट्रल डॉगमा। डीएनए से आरएनए, आरएनए से प्रोटीन, ये एक डायरेक्शन ही तो हुआ, एक पाथ ही तो हुआ, एक रास्ता हुआ। कैसे इंफॉर्मेशन फ्लो होती है? डीएनए से आरएनए और आरएनए से फाइनली प्रोटीन। इसको क्या बोलते हैं? ट्रांसक्रिप्शन। इसको क्या बोलते हैं? ट्रांसलेशन। तो बिल्कुल एक पथी है, one way, one way traffic है, वन वे पाथवे है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इसमें सेंट्रल डॉगमा क्या होता है, किस तरह से फ्लो करती है, ट्रांसक्रिप्शन क्या है, ट्रांसलेशन क्या है, डिस्कस करेंगे। कॉन्केव लेंस की मैग्निफिकेशन, अवतल लेंस द्वारा उत्पन्न आवर्धन। देखो इसका आंसर है वन से तो कम होगा, पर ध्यान रखना पॉजिटिव ऑलवेज पॉजिटिव होगा। वन से कम तो है पर ऑलवेज पॉजिटिव होगा, ऑलवेज पॉजिटिव। और अपने को अब पता है कि अवतल लेंस कैसी इमेज बनाता है, वर्चुअल, आभासी, इरेक्ट, सीधी, और डिमिनिश, थोड़ी उतनी हाइट की नहीं बनाता। कैसे बनाता है? डिमिनिश्ड। इसलिए मैग्निफिकेशन वन से कम हो गया, इसलिए मैग्निफिकेशन क्या हो गया? वन से कम। आसान। इंफॉर्मेशन क्या मिल गई कि मैग्निफिकेशन हमेशा पॉजिटिव, इमेज कैसी, वर्चुअल, आभासी, इरेक्ट, सीधी, और डिमिनिश थोड़ी सी कम हाइट की बनाता है, इसलिए लेस देन वन हो गया, पर पॉजिटिव रहेगा, ध्यान रखना, पर पॉजिटिव रहेगा। Magnification concave lens, convex lens का भी मैग्निफिकेशन ऑलवेज पॉजिटिव। मिरर पे आप डिसाइड नहीं कर सकते, पर कॉन्वेक्स लेंस और कॉन्केव लेंस, अवतल और उत्तल लेंस पे ये चीज तो कंफर्म है कि मैग्निफिकेशन पॉजिटिव तो होगा। नोबेल प्राइज, मेडिसिन का नोबेल प्राइज याद रखना, अपना काम का क्वेश्चन है। साइंस में नोबेल प्राइज किसको मिला, चिकित्सा के क्षेत्र में नोबेल प्राइज किसको मिला, स्वांते पाबो। ऐसे उधर एक और नोबेल प्राइज पढ़ के आए हैं, लिटरेचर, साहित्य, ये तो याद ही रखना पड़ेगा। अगला क्वेश्चन, इकोसिस्टम वर्ड या टर्म इकोसिस्टम किसने दिया? एजे टांसले, याद रहता है। ऐसे ही पूछे इकोलॉजी टर्म किसने दिया? अर्नस्ट हैकल ने। और हाँ, तो यहां तो क्या हो गया, एजे टांसले। एक ऑप्शन और काम का है, रामदेव मिश्रा, इंडिया के हैं। अगर कोई इंडियन साइंटिस्ट कुछ कर रहा है तो उनके बारे में तो अपने को नॉलेज होना ही चाहिए। रामदेव मिश्रा ये इंडियन इकोलॉजी के फादर है, father of Indian ecology, father of Indian ecology.
Word ecosystem term ecology पूछ ले तो टर्म इकोलॉजी किसने दी है? तो अर्नेस्ट हैकल। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। क्या पूछ रहा है, किस परिस्थिति में प्रतिजन प्रतिरक्षा प्रतिरक्षी प्रतिक्रिया होगी? एंटीजन एंटीबॉडी रिएक्शन के बारे में बात कर रहा है। इसका मतलब है अपोजिट चीजें होनी चाहिए, एक के पास एंटीजन होना चाहिए, दूसरे के पास वो एंटीजन नहीं होना चाहिए, या उसके खिलाफ एंटीबॉडी होनी चाहिए। तो पहला question, a person with A blood, A blood group is given to O. अपन जानते हैं ओ ब्लड ग्रुप तो किसी से लेता ही नहीं है, ओ की सबसे बड़ी कमी है, उसके सरफेस पे एंटीजन नहीं है, तो सबके लिए एंटीबॉडी बना लेता है। अगर आप ओ ब्लड ग्रुप को ए वाला दोगे तो एंटीबॉडी बना, एंटीबॉडी तो ऑलरेडी प्रेजेंट है, तो ए को तो डिस्ट्रॉय कर देगा, ये रिएक्शन ये हो ही नहीं पाएगा, तो इन दोनों के बीच एंटीजन एंटीबॉडी रिएक्शन हो जाएगी। दूसरा क्या कोई ऑप्शन है, मैं ऑप्शन समझा देता हूं आप लोगों को कि a person with O blood group, O वाला तो सबको दो, यूनिवर्सल डोनर है, सर्वदाता है, किसी को भी दे सकते हैं, कोई दिक्कत ही नहीं है। A B blood group, yes, A को तो दो, जानता है उसको तो, ए बी वाला ए को तो जानता है क्योंकि उसके पास दोनों एंटीजन है और उसी के रेस्पेक्ट में बात हो रही है। ऐसे ही ए बी, बी को दो, बी को भी जानता है। देखो ब्लड ग्रुप के रेस्पेक्ट में एक ही चीज ध्यान रखना, अगर सामने वाले एक दूसरे को जानते हैं, जैसे मेरा ब्लड ग्रुप ए बी है और मैं किसी ए को देने जा रहा हूं तो मेरे को जानता है क्योंकि मेरे पास दोनों एंटीजन है, ए बी, उसके पास भी एंटीजन है, जानता है। उसके पास अगर वो बी ब्लड ग्रुप वाला है तो भी जानता है, ओ ब्लड ग्रुप वाले यूनिवर्सल डोनर है, किसी को भी दे सकते हो पर किसी से लेंगे, लेंगे नहीं। ऐसे ए बी यूनिवर्सल एक्सेप्टर सबसे लेंगे, कोई दिक्कत ही नहीं है उनको। तो ये क्वेश्चन देख लेना एक बार, ब्लड ग्रुप तो वैसे ही इंपॉर्टेंट हो जाता है। अस्थायी कठोरता, अस्थायी कठोरता के पीछे रीजन है कार्बोनेट्स, और स्थायी कठोरता के पीछे परमानेंट हार्डनेस के पीछे कौन रिस्पॉन्सिबल है? तो उसके पीछे रिस्पॉन्सिबल है कैल्शियम मैग्नीशियम के क्लोराइड्स, सल्फेट्स, नाइट्रेट्स। तो यहां तो चला जाएगा बाइकार्बोनेट्स, ध्यान रखना कैल्शियम और मैग्नीशियम के बाइकार्बोनेट्स, ये तो अस्थायी कठोरता, टेम्पररी हार्डनेस। पर इन्हीं के अगर आप सल्फेट्स की बात करो, नाइट्रेट्स की बात करें और क्लोराइड्स की बात करें, ये परमानेंट हार्डनेस के लिए रिस्पॉन्सिबल है। याद कर, आज टेम्पररी हार्डनेस आया, कल परमानेंट आएगा। परमानेंट में भी पूछेगा सल्फेट है, नाइट्रेट है, क्लोराइड है, ठीक है। सोडियम दे रखा है दो ऑप्शन में, तो सोडियम से तो मतलब ही नहीं, अपने को मतलब कैल्शियम मैग्नीशियम से, उनके बाइकार्बोनेट से मतलब, उनके सल्फेट से मतलब, उनके क्लोराइड से मतलब है, मतलब है उनके नाइट्रेट से। सोडियम से तो मतलब ही नहीं था अपने को। रेटिना के पीछे इमेज बने, इसका मतलब दूर की दृष्टि है उसकी। मैंने ये समझाया था मायोपिया और हाइपरमेट्रा को, मेट्रोपिया को बहुत अच्छी तरह समझाया था कि इमेज अगर रेटिना से पहले बन जाए, मायोपिया पास की दृष्टि है, पास की चीजें दिखती हैं, दूर की चीजें नहीं दिखती। हाइपरमेट्रोपिया में क्या था, दूर की दृष्टि थी, दूर की चीजें दिखती थी, पास की नहीं दिखती थी। इसका मतलब इमेज कहां बन रही है, रेटिना के पीछे। सीधा सीधा आंसर है फार साइड, दूर दृष्टि।
पीछे, तो ठीक है, दूर की दृष्टि। मायोपिया में पास की दृष्टि, रेटिना से पहले बन जाए इमेज। अगला क्वेश्चन, कितने दिन तक ब्लड स्टोर कर सकते हो? मैं आज ब्लड डोनेट करके आऊं, फिर मेरा ब्लड उसी डे वो यूज हो, जरूरी थोड़ी है, बहुत टाइम तक वो स्टोर करना पड़ सकता है। तो ब्लड स्टोरेज लगभग 40 से 42 दिन का टाइम होता है जब तक ब्लड स्टोर किया जा सकता है, और कम से कम इतना टाइम तो होना चाहिए। इमरजेंसी केस में तो आप अभी दिया भी यूज हो गया, पर बाकी स्टोर करके रखा जाता है ब्लड को ब्लड सैंपल्स में, तो लगभग 40 से 42 दिन का टाइम, तो फोर्थ ऑप्शन हो जाएगा। ये भी एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इतना तो पता होना चाहिए कि यार ब्लड जो अपन ने डोनेट किया वो अभी यूज हो सकता है या बाद में, तो बाद में कब तक, तो 35 से 45 दिन, लगभग 40-42 दिन के आसपास। गर्भवती महिला में सामान्य हीमोग्लोबिन, अब देखो हीमोग्लोबिन थोड़ा गर्भवती महिला में कम हो जाता है, प्रेग्नेंट वुमेन्स में थोड़ा सा हीमोग्लोबिन कम हो जाता है। वैसे एक पूरा डिटेल एनालिसिस बताता हूँ कि बच्चों में, चिल्ड्रंस में हीमोग्लोबिन होता है 10 से 15, मेल्स में 14 से 18 और फीमेल्स में 12 से 16। ये नॉर्मल फीमेल में है, ध्यान रखना, नॉर्मल फीमेल है तब, पर प्रेगनेंसी के टाइम में थोड़ा सा इससे कम हो जाएगा, लगभग दस, साढ़े दस, ग्यारह के आसपास रहेगा, तो ये आंसर चला जाएगा। फीमेल्स पे मेल के कंपैरिजन में हीमोग्लोबिन कम क्यों, कभी सोचा कब कम क्यों होता? तो इसके पीछे रीजन है कि फीमेल्स में चलने वाला मासिक चक-, चक्र, जो मेंस्ट्रुअल साइकिल है, जो मेंस्ट्रुअल ब्लड लॉस होता है, इसके अलावा जो एक और रीजन है वो टेस्टोस्टेरोन हार्मोन जो अपने में अंदर होता है, फीमेल्स में नहीं होता। और टेस्टोस्टेरोन हार्मोन का एक इंपॉर्टेंट काम है इरिथ्रोपोइसिस, आरबीसी का फॉर्मेशन। तो रीजन पूछ सकता है कि क्यों फीमेल्स के कंपैरिजन में मेल्स का जो हीमोग्लोबिन है वो ज़्यादा है या ब्लड जो मेल में ज़्यादा होता है, तो इसके पीछे रीजन है कि फीमेल्स में मेंस्ट्रुअल लॉस होता है, वैसा मेल में नहीं होता। एक टेस्टोस्टेरोन हार्मोन जो एरिथ्रोपोइसिस आरबीसी के फॉर्मेशन में रिस्पॉन्सिबल है, वो भी इसका रीजन है। इंपॉर्टेंट पॉइंट है, प्रेग्नेंट फीमेल्स में प्रेगनेंसी के टाइम में थोड़ा सा हीमोग्लोबिन कम हो जाता है क्योंकि उतना आयरन का इंटेक नहीं हो पाता। अगला क्वेश्चन, नंबर और अपीयरेंस ऑफ क्रोमोसोम। देखो क्रोमोसोम्स कहाँ मिलेंगे? न्यूक्लियस में, केंद्रक में न्यूक्लियस क्रोमोसोम गुणसूत्र मिलते हैं, तो उसकी स्टडी को ही क्या बोल देंगे? गुणसूत्र की स्टडी। न्यूक्लियस की स्टडी तो वो उसकी स्टडी भी आ जाएगी, तो इसको बोलते हैं कैरियोटाइपिंग या कैरियोटाइप। कैरियो वर्ड ही न्यूक्लियस के लिए आया है और टाइपिंग वर्ड स्टडी के लिए, तो इसका आंसर कैरियोटाइप चला जाएगा, ये कैरियोटाइपिंग। अगला क्वेश्चन, एडल्ट लड़कियों में न्यूट्रिशनल डेफिशिएंसी, मेनली फीमेल्स में क्या हो सकता है? मेंस्ट्रुअल चक्कर के कारण ब्लड लॉस होता रहता है, तो एनीमिया की कमी मेनली देखने को भी मिलता है, एनीमिया में खून की कमी देखने को मिलती है गर्ल्स में। ये एक चीज़ें हैं जो देखने को मिलती है, क्योंकि एक तो मेंस्ट्रुअल लॉस होता रहता है कंटिन्यूसली हर मंथ, तो वो भी एक रीजन है, तो एनीमिया इसका आंसर जाएगा। आयरन की कमी रहेगी।
तो इसका आंसर एनीमिया चला जाएगा। कॉमन पूछा है तो वो एनीमिया, आयरन की कमी, इसलिए तो वो फॉलिक एसिड अभी पढ़ के आए ना, vitamin B nine, vitamin B twelve देते हैं। अगला क्वेश्चन, सेक्स क्रोमोसोम, अपने अंदर टोटल क्रोमोसोम गुणसूत्र कितने हैं? 23 पेयर्स, 23 जोड़े, इसमें 22 तो क्या है? ऑटोसोम्स, और 1 पेयर क्या होता है? Sex chromosome. मेल में वही क्रोमोसोम, सेक्स क्रोमोसोम कौन से होता है? एक्स वाई, और फीमेल में एक्स एक्स। तो 1 पेयर, अब ये पेयर नहीं पूछा है तो 2। देखो क्वेश्चन कैसे पूछा, नंबर में पूछा है उसने, पेयर नहीं पूछे, पेयर नहीं पूछे, कितने जोड़े नहीं पूछ रहा है वो, तो 2 हो गई, एक्स एक्स 2, ये 2, पूरे ध्यान रखना। टोटल क्रोमोसोम 23 पेयर, तो टोटल वैसे नंबर में 46, जिसमें 22 तो ऑटोसोम है और एक पेयर को सेक्स क्रोमोसोम्स बोलते हैं। फीमेल में एक्स एक्स और मेल में एक्स वाई। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। T I R, total reflection कब होगा? लाइट आई और टकरा के वापस चली गई, तब होगा जब क्रिटिकल एंगल 90 डिग्री हो, और अगर आपका angle of incidence critical angle से ज्यादा हो जाए तब हो जाएगा। हम बस ये आंसर चला जाएगा। आपतन कोण 90 डिग्री से अधिक, और ये 90 डिग्री क्या है यहाँ पे? Critical angle. T I R, T I R होने के लिए क्या और क्या जरूरी है? टी आई आर होने के लिए और क्या जरूरी है? टी आई आर होने के लिए जरूरी है कि लाइट डेंसर मीडियम से रेयर मीडियम जानी चाहिए। डेंसर मीडियम कौन? जिसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स ज्यादा, और रेयर मीडियम वो जिसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स कम हो। आसान है। अगला question, not a main component, मुख्य घटक नहीं है मृदा का, सॉइल का। तो सॉल्ट्स मिलते हैं, वाटर भी मिलता है, मिनरल्स खनिज लवण मिलते हैं, बिल्कुल मिलते हैं। ह्यूमस डायरेक्ट कंपोनेंट नहीं, कंपोनेंट तो है बिल्कुल है। ह्यूमस क्या है? जैसे किसी बे-, बे-, प्लांट की डेथ हो गई या प्लांट की लीव्स हो गई या किसी एनिमल की डेथ हो गई, तो उसका जो ऑर्गेनिक, जो प्लांट का लीफ है या एनिमल है, तब जो अभी जो फ्रेश गिरा डेथ होने के बाद उसको बोलते हैं ह्यूमस, और उसका डिकम्पोजिशन हो जाएगा तो किस में कन्वर्ट होंगे? ऑर्गेनिक मैटर। तो वो कम, जैसे डायरेक्टली बोलता है कि ऑर्गेनिक मैटर, तो वो तो कंपोनेंट है, पर ह्यूमस डायरेक्ट कंपोनेंट नहीं है, क्योंकि अभी लीफ गिरी वो कंपोनेंट नहीं है, पर अब वो ब्रेकडाउन हो गए डायरेक्टली कंट्रीब्यूट तो उसी में करेगा, ऑर्गेनिक मिनरल्स रिलीज करेगा, नाइट्रोजन, फॉस्फोरस। तो इसके अलावा एयर भी कंपोनेंट है सॉइल का, माइक्रो ऑर्गेनिज्म कंपोनेंट है सॉइल का।
Micro organism, organic matter, ये सब कंपोनेंट है, पर मेन कंपोनेंट पूछा इसलिए ह्यूमस आंसर नहीं गया। अभी ह्यूमस की जगह ऑर्गेनिक मैटर देता तो वो भी कंपोनेंट होता, ज्यादा अच्छा ऑप्शन होता टेक्सचर, बनावट, वो कंपोनेंट नहीं है। टेक्सचर, टेक्सचर को क्या बोलते हैं? बनावट। तो ये क्वेश्चन का आंसर क्या चला गया? ह्यूमस। ह्यूमस किसे कहते हैं ध्यान रखना, फ्रेशली फॉलन लीव्स, अभी किसी प्लांट की डेथ हुई या किसी एनिमल की डेथ हुई तो वो क्या है? ह्यूमस। अभी बैक्टीरियल उसको डिकम्पोजिशन कर देंगे तो उसका ऑर्गेनिक मैटर रिलीज करेंगे, इनऑर्गेनिक मैटर रिलीज करेंगे, वो भी किसका कंपोनेंट? सॉइल का। तो ये क्वेश्चन कंप्लीट। यहाँ पर सारे क्वेश्चन दोनों पेपर कंप्लीट, 4 का कंप्लीट, 5 का कंप्लीट, 11 का कंप्लीट। जो आगे सीईटी देने वाले हैं या जिन्होंने सीईटी दिया है वो बिल्कुल ये वीडियोस देख सकते हैं। बिल्कुल अच्छे तरीके से मैंने बहुत चीज़ें एक्सप्लेन की है, बहुत एक्स्ट्रा पार्ट भी बताया है। तो बेस्ट ऑफ लक आगे आने वाले एग्जाम्स के लिए। धीरे-धीरे आपके लिए और वीडियोस आते रहेंगे, इन्फॉर्मेटिव वीडियोस। तो जय हिंद, जय भारत।